तली हुई प्याज की जरूरत हमें पड़ती है जब हम बनाते हैं कोर्मा, बिर्यानी, फुलाव और भी कई सारी रेसिपीज में इसे डाला जाता है और ये तली हुई प्याज ये बरिस्ता रेडी हो तो खाना बनाना बहुत ही आसान हो जाता है आज हम फ्राइ करेंगे प्याज को बिना तेल के और आप इस प्याज को स्टोर करके रख सकते हैं तीन से चार महिने के लिए तो जीरो ओल की ओनियन फ्राइ करने के लिए बस आपको ये विडियो को बिना स्किप्ट करें देखना है तो यह oil free प्यास का बरिस्ता बनाने के लिए हम प्यास लेंगे प्यास को हमें wash नहीं करना है इसके छिलके उतार कर यह जो गांठ है यह हम निकाल लेंगे आप चाहें तो इसके slices पतले-पतले छुरी से कर सकते हैं या फिर slicer से कर सकते हैं slicer से करना ठीक रहेगा क्योंकि एक ही size के हमें प्यास के slices चाहिए यह oil free प्यास fry करने के लिए वरना कुछ pieces कच्चे रह जाएंगे और कुछ pieces जल जाएंगे इसलिए हम प्यास को इस तरह के slicer से slice कर लेते हैं सारी प्यास जब slice हो जाए तो इसके लच्छे हम इस तरह से हातों से खोल लेंगे अब pan को हम चूले पर रख लेंगे और medium to low flame पर इसे गरम कर लेते हैं प्यास की जो slices हमने ready किये हैं इसे डाल कर सारी जगह हम पहला देंगे प्यास के slices को हमें overload नहीं करना है थोड़ा थोड़ा इस तरह से डाल कर इसे अच्छे तरह से हम पहला लेंगे ज्यादा प्यास अगर आप डालेंगे तो नीचे की प्यास पक जाएगी और उपर की प्यास कच्छी रहेगी दो से तीन मिनिट तक जब ये प्यास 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 पर medium टो low flame पर पकेगी तब आप देख सकते हैं जो इसमें moisture है जो नमी है वो steam बर्गर निकलने लगेगा जैसे ही आप देखें कि steam अच्छा सा निकलने लगा है सारी प्यास गरम हो गई है हम प्यास को medium flame पर चलाते हुए पकाएंगे इस टाइम पर प्यास का जब steam निकलेगा तो ये हलकी होने लगेगी और फिर हमें इसे अच्छी तरश से फैला लेना है pan पर pan पर ये जैसे ही फैल जाए हम flame को बंद कर देंगे और इसे अब हम ठंडा करने के लिए रख देते हैं बस दो मिनिट के लिए अब दूसरा बैच भी है प्यास का जिसे इस स्टेज तक मैंने पका लिया है दूसरे चूले पर इसे इसमें मैं mix कर लेती हूँ दो मिनिट के बाद जब ये प्यास थोड़ी ठंडी हो जाए इसके बाद हम फिर से flame को on कर देते हैं अब medium to high flame पर हमें प्यास को लगातार चलाते जाना है धीरे धीरे आप देख सकेंगे कि प्यास हलकी होती जाएगी और इसकी नमी इसका जो moisture है ये सारा उड़ता जाएग जिस तरह हम प्यास को तेल में fry करते हैं और last stage पर हम लगातार उसे चलाते हैं बस उसी तरह से हमें इसे भी लगातार चलाते जाना है जब हम देखें कि इसमें हलका golden color आने लगा है तब हम flame को बंद कर देंगे अब इस प्यास को हम pan पे ही छोड़ देते हैं 5-6 minute के लिए इ प्यास का बरिस्ता बनकर ready हो गया है इसे बनाने में आपको 7-8 minute लगेंगे तेल वाली प्यास से भी क्रिस्पी और हल्की ये फ्यास बनकर ready होती है क्योंकि तेल वाली प्यास में 40-50 पसंद तेल भरा होता है इसे आप एटाइप जार में रख लीजिए तीन से चार महीने त जपनुल पिक अलगेंगे उाली प्यास से तो है फजस कार बनाने है उले ज उलगेंगे ऱीस तेली प्यास के ज़िए यजशी.